Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो प्यारे बच्चों, हम यहाँ करने जा रहे हैं SOLUTION PHYSICS के पेपर 2022-23, जो कि माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल का क्वेश्चन पेपर। ओके, मतलब मैं यूँ कह दूँ कि ये MP BOARD का क्वेश्चन पेपर है जो कि 2022-23 के सत्र के दौरान पूछा गया है और करंट ईयर इसका चल रहा है 2023। और यहाँ पर हम PHYSICS के इस पूरे पेपर का कंप्लीट SOLUTION आपके लिए लेकर के आए हैं। तो तैयार हो जाइए कॉपी और पेन लेकर के मिलान करने के लिए कि कितने प्रश्न आपके सही रहे हैं। प्रश्न तो सही है ही, कितने उत्तर सही रहे हैं, मतलब अपने आंसर्स ऑब्जेक्टिव का मिलान करने के लिए, अ, तैयार हो जाइए। एक आइडिया लगेगा आपको। ओके, तो वीडियो की शुरुआत करने के पहले वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है, लाइक कर दीजिए और अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिए, जिससे कि मेरा मोटिवेशन, बहुत आत्मविश्वास आपकी मदद करके बढ़ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस जर्नी को। देखिए, तो ये आपके सामने क्वेश्चन पेपर आपको दिखाई देगा। हम्म, यस, ये आपके सामने क्वेश्चन पेपर है। ये इस तरीके का प्रश्न पत्र का पहला पेज था और अब यहाँ से शुरू हो जाता है हमारा पार्ट टू। एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू से ही शुरुआत की है बच्चे ने। क्वेश्चन नंबर पार्ट वन नहीं इसमें दिया हुआ है, तो मेरे को एक मिनट मैं पार्ट वन आपको शो करता हूँ। तो मित्रों, ये है आपके सामने क्वेश्चन पेपर का पहला भाग जो है, जिसे आप पार्ट वन कह सकते हैं। तो पहला भाग का सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं। देखिए, कह रहा किस उपकरण का उपयोग सदिष्टकारी के रूप में किया जा रहा है। इंग्लिश में भी यहाँ पे लिखा हुआ है which devices is use as rectifier. Okay, तो इसका करेक्ट आंसर है संधि डायोड कह लीजिए इसको। ओके, संधि डायोड कह लें या इसको आप जंक्शन डायोड कह लें, दोनों एक बात है। तो करेक्ट आंसर इसका संधि डायोड या जंक्शन डायोड इंग्लिश में। चलिए अगला है नेत्रिका की फोकस दूरी अभिदृश्य की फोकस दूरी से। देखिए, दूरदर्शी की बात हो रही है कि दूरदर्शी में जो नेत्रिका की फोकस दूरी होती है अभिदृश्य की फोकस दूरी से क्या होती है, यहाँ पर रिजल्ट मांगा गया है। तो ये जो दूरदर्शी का प्रश्न है ये दूरदर्शी के कंसेप्ट से हल होगा। देखिए क्या कंसेप्ट लगता है, हम जानते हैं M is equals to F O upon F E. और अगर हमें आवर्धन ज़्यादा चाहिए है, ओके, तो एम ज़्यादा होने के लिए एफ ई कम होगा, मतलब नेत्रिका की फोकस दूरी कम होनी चाहिए, और जो अभिदृश्यक लेंस है यानी ऑब्जेक्टिव लेंस उसकी फोकस दूरी ज़्यादा होनी चाहिए। सो क्या कह सकते हैं, ओके, देखिए किसके बारे में पूछा रहे हैं, नेत्रिका की फोकस दूरी अभिदृश्यक से बोल रहा, मतलब नेत्रिका की पर बात हो रही, तो आंसर क्या होगा, करेक्ट इसका होगा इज लेस देन, यानी कि कम होगी। तो यदि इंग्लिश में बोला जाए तो इसका आंसर होगा is less than, the focal length of eye piece will be less than then the focal length of the objective lens. चलिए अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन है वो तो रटने वाला क्वेश्चन था, एक न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है। तो एक न्यूट्रॉन का द्रव्यमान देखिए कितना होता है, बताइए।
तो मास ऑफ द न्यूट्रॉन होता है 1.67 point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। ये होता है mass of the neutron is equal to one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। अगर ये ग्राम में आता तो इसको हम लिखते हैं one point six seven into ten की power minus twenty four gram, but ये किलोग्राम में है तो थाउजेंड का डिवाइड कर देंगे तो कितना बन चुका है टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन। अगला क्वेश्चन बेहद सरल आया है, धारा घनत्व। तो धारा घनत्व जे इज इक्वल्स टू होता है I upon A, that is equal to ampere पर मीटर स्क्वायर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, एम्पियर पर मीटर स्क्वायर इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है। ओके, तो इंग्लिश में मुझे मेरे को ध्यान थोड़ा सा देना चाहिए, मैं इंग्लिश बार बार भूल रहा हूँ। So the current density is equals to ampere per metre square, तो option number two is correct here, ampere per metre square. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए हिंदी माध्यम में, शुद्ध संधारित्र युक्त प्रत्यावर्ती परिपथ में प्रवाहित धारा एवं आरोपित वोल्टता के बीच का कालांतर होता है। इट मीन्स यहाँ पर आपसे फेज डिफरेंस पूछा गया है करंट और वोल्टेज के बीच में। तो आपको पता है कि करंट और वोल्टेज के बीच में जो फेज डिफरेंस होता है, तो जो करंट होती है वो पाई बाई टू, तो यहाँ पे वोल्टेज हुआ करता है वो क्या करता है, पाई बाई टू लैग करता है। वोल्टेज यहाँ पर क्या करता है, पाई बाई टू लैग करता है। तो यहाँ पर ये चलता है, यहाँ पर आपके पास में ये करंट होती है और ये आपके पास में यहाँ पे वोल्टेज आ जाता है। तो यहाँ पर आंसर कितना आएगा, पाई बाई टू। बट ये देखिए यहाँ पे दोनों ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, एक दिया गया प्लस पाई बाई टू और एक दिया है माइनस पाई बाई टू। और कंडीशन कौन सी है, लैग की है। लैग यानी कि पश्चगामी, लैग यानी कि पश्चगामी, ठीक है ना, लैग यानी कि पश्चगामी है। तो आपको बताना है कि <clears throat> एक मिनट एक मिनट एक मिनट, देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो रही कि दो ऑप्शन दिए हैं, बट एक चीज़ देखिए आप यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा नहीं पूछा गया है कि कौन किससे कितने डिग्री पश्चगामी या अग्रगामी होता है। मतलब ये नहीं पूछा गया कि कौन किससे लीड कर रहा है। बस यहाँ पर क्या पूछा गया है, एंगल ऑफ फेज पूछा गया है कि एंगल ऑफ फेज क्या है। तो एंगल ऑफ फेज जो होगा इसका कितना होगा, ये पाई बाई टू होगा। क्योंकि यहाँ पर ये नहीं बोला गया कि कितना आगे या कितना पीछे या कौन किससे, ऐसा नहीं बोला है कि आई वी के साथ या वी जो है आई के साथ, ऐसा कुछ भी नहीं बोला गया है। केवल आपको किससे बोला गया है, क-, मतलब सीधे सीधे दो क्वांटिटीज़ के बीच में रिलेशनशिप पूछी गई है। तो आपको इसलिए ये क्या होगा, करेक्ट आंसर इसका पाई बाई टू होगा। माइनस पाई बाई टू तब इसका आंसर होता जब यदि ये बोलता कि, कि किसका वोल्टेज करंट से कितना आगे कितना पीछे, तब ये इसका माइनस पाई बाई टू होता, बट फिलहाल अभी ये आंसर नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, ये देखिए क्या कह रहा है कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र स्थित है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो ये मुंबई में स्थित है। ओके, इसका करेक्ट आंसर है ये मुंबई में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, जर्मेनियम अर्धचालक में वर्जित ऊर्जा अंतराल आपको बताना है कि जर्मेनियम अर्धचालक में जो फॉरबिडन एनर्जी गैप हुआ करता है, फॉरबिडन एनर्जी गैप का मतलब वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड यानी चालन बैंड और संयोजी बैंड के बीच का जो गैप हुआ करता है वो कितना हुआ करता है।
ओके, तो ये सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स यानी कि अर्धचालक युक्तियों का क्वेश्चन है। तो बच्चों ये अब ऐसे क्वेश्चन में बच्चे बहुत परेशान हो गए होंगे, क्योंकि स्पेशली ये जो क्वेश्चन है बुक के अंदर की एक लाइन से पूछा गया है कि ये क्या होता है। तो शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि जो सिलिकॉन होता है वो थोड़ा सा कम अच्छे लेवल का सेमीकंडक्टर हुआ करता है, क्योंकि उसका बैंड गैप जो होता है थोड़ा ज़्यादा होता है। सिलिकॉन का जो बैंड एनर्जी गैप होता है ईजी कितना होता है, that is equal to 1.1 electron volt होता है। मगर जो जर्मेनियम का एनर्जी गैप होता है वो और कम हुआ करता है। तो 1.1 से यहाँ दो कम ऑप्शन दिख रहे हैं, देखिए 0.72 और 0.75, मतलब बहुत ही करीबी ऑप्शन आपसे पूछ लिए हैं। ये तो किसका होता है, ये सिलिकॉन का होता है। ओके, तो करेक्ट ऑप्शन इसका देखिए जो जर्मेनियम का बोला जाता है 0.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोला जाता है। जो जर्मेनियम का एनर्जी गैप होता है वो 0.7 वोल्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। तो ज़्यादा करीबी आंसर कौन सा होगा इसका, सी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका, 0.72 electron volt is the correct option. Okay done. So ये हमारा पहला पार्ट हो चुका है। अब दूसरे पार्ट की ओर चलते हैं। ये हमारे जी मतलब सात के सातों question A B C D E F G exactly seven questions हमारे हो चुके हैं। अब हम चलते हैं दूसरे पार्ट की ओर। ये देखिए दूसरा पार्ट हमारे पास आ चुका है, यहाँ से हमें देखना देखिए पूछा गया है दिष्ट धारा की आवृत्ति क्या होती है। ओके, दिष्ट धारा यानी कि डीसी करंट, बेरस बहुत सिंपल सवाल। डीसी करंट की फ्रिक्वेंसी पूछी गई है, जीरो होती है, the frequency of the DC current is zero. सबसे अधिक आवृत्ति की विद्युत चुंबकीय तरंगें कौन सी होती हैं? Okay, electromagnetic wave of the highest frequency, all you know this is gamma wave. Okay, gamma wave is the electromagnetic wave with the highest frequency. प्रकाश तरंगों में सबसे अधिक आवृत्ति कोटि होती है। देखो भाई प्रकाश तरंग, सॉरी गलत पढ़ गया मैं, माफ कीजिएगा, प्रकाश तरंगों की आवृत्ति की कोटि होती है। तो आपको यहाँ पर ऑर्डर निकालनी है कि प्रकाश तरंगों की ऑर्डर क्या है, मतलब तरंगों की किसकी ऑर्डर, फ्रिक्वेंसी की order. The frequency of the light wave is the order of, मतलब कि फ्रिक्वेंसी का आपको ऑर्डर निकालना है। आइए देखते हैं कैसे निकालेंगे। देखिए आप जानते हैं कि C इक्वल टू कितना होता है, nu lambda, C equal to कितना होता है, न्यू लैम्डा। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए फॉर्मूला लगता है। तो सी न्यू इक्वल टू कितना हो गया, सी अपॉन लैम्डा हो गया, nu equal to C upon lambda हो गया। अब जो सी की वैल्यू होती है वो तो आपको सबको पता है कि थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड ये होती है सी की वैल्यू। और लैम्डा जो होता है वो तरंग दैर्ध्य होता है। तो किसके लिए बोल रहा है ये, किसके लिए बोल रहा है? देखिए ये जो है ये प्रकाश तरंगों के लिए बोल रहा है। ओके, प्रकाश तरंगों के लिए किसके, लाइट वेव के लिए। तो एक्चुअली अब लाइट वेव में हमारे पास जो है प्रकाशिक तरंगे जो है, लाइट वेव आपके पास में मतलब विजिबल वेव के लिए बोल रहा है, है ना, दृश्य तरंगों के लिए बोल रहा है, वहां पे निकालना पड़ेगा, है ना, दृश्य तरंगों के लिए, है ना। चलिए तो दृश्य तरंगों के लिए मैं निकालता हूँ। कैसे निकालते हैं अपन दृश्य तरंगों के लिए? आप जानते हैं कि लैम्डा जो होता है वो 4000 एंगस्ट्रॉम।
से लेके सात हज़ार एंगस्ट्राम के बीच में लाई करता है। किसके लिए? दृश्य तरंगों के लिए। तो आप इनके बीच का ये कोई भी नंबर ले लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो से आपने ले लिया बच्चों पाँच हज़ार एंगस्ट्राम, है ना। चलो तो भाई यहाँ लग दो लेमडा की वैल्यू कितनी, फाइव थाउजेंड एंगस्ट्राम। एंगस्ट्राम कितना होता है? टेन की पावर माइनस टेन। चलो बहुत बढ़िया। अब देखो यहाँ से ये है थ्री और ये है अपने पास में कितना फाइव, और ये कितने तीन जीरो हैं और ये माइनस दस हैं, तो नीचे कितना बचेगा, दस में से तीन गए माइनस का सात, और ऊपर कितना है प्लस का आठ, तो ये है तीन, ये है पाँच, ओके, और ऊपर कितना आ जाएगा आठ और सात हो गए पंद्रह, टेन की पावर पंद्रह। अब एक काम करिए, सॉरी पंद्रह है ये, एक काम करिए एक ज़ीरो इसको दे दीजिए, तो ये कितना बच गया thirty upon five into ten की पावर फोर्टीन, ये कैंसिल कर दीजिए छः, तो ये हो गया कितना सिक्स इंटू टेन की पावर फोर्टीन। ओके, अब देखिए ऑर्डर का क्या रूल होता है। ऑर्डर का रूल होता है कि जो पहला डिजिट आपके पास में होना चाहिए वो वन से छोटा होना चाहिए। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से वन से छोटा बनाने के लिए मैं सिक्स में टेन का डिवाइड करता हूँ और ऊपर टेन का मल्टीप्लाई कर देता हूँ टेन की पावर फोर्टीन के साथ, तो ये कितना हो गया zero point six into ten की पावर फिफ्टीन। ऑर्डर का मतलब होता है ये, ये हो गया ना वन से छोटा। अब आपको टेन की पावर को देखना है, तो टेन की पावर यहाँ पे कितनी आ रही है, फिफ्टीन आ रही है, मतलब zero point six into ten की पावर फिफ्टीन है, तो यहाँ पर आपको पावर फिफ्टीन को देखना है। तो अब ये क्वेश्चन कहाँ से आया, ये एलेवेंथ क्लास में ऑर्डर पढ़ाया जाता है पहले चैप्टर में, है ना। तो zero point six into ten की पावर फिफ्टीन, तो उन क्वेश्चन ने या तो जिन बच्चों ने रट लिया होगा उनको बन गया होगा, अदरवाइज तो ये क्वेश्चन मुश्किल है कि बहुत कम लोगों से ही बना होगा। तो इसका करेक्ट आंसर कितना है, इसकी जो ऑर्डर होती है टेन की पावर फिफ्टीन होती है। So what is the order, so the order is ten to the power fifteen. Yes, next question is the velocity of light when it goes to the rarer medium of the denser. Okay, rarer medium to denser. प्रकाश का वेग विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाने पर क्या होता है भाई साहब, कम होता है। प्रकाश का वेग जो होता है, अगर आप विरल से सघन जाते हैं तो प्रकाश का वेग क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जी हाँ, ओके, क्योंकि फॉर्मूला होता है v equal to C by mu, v equal to C by mu, तो म्यू बढ़ जाएगा तो वेग जो होगा प्रकाश का वो कम हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर ये भी हो गया है। अगला है चुंबकीय क्षेत्र कैसी राशि है, तो भाई सब सदिश राशि है, it is a vector quantity. So guess ये हो गया है बिल्कुल सही, it's a vector quantity, in English said to be vector quantity. Shunt के उपयोग से धारा मापी की क्या कम हो जाती है भाई, शंट के उपयोग से धारा मापी की प्रतिरोध कम हो जाता है ना। शंट के उपयोग से अगर आप शंट उपयोग करते हो तो धारा मापी की जो होती है प्रतिरोध, the, the, the use of galvanometer reduce the use of shunt. एक minute, the following of the galvanometer reduced by the use of shunt. Okay okay, the following of the galvanometer मतलब किस चीज का उपयोग करोगे जिससे कि ये कम हो जाता है, है ना।
मतलब शंट के उपयोग से क्या कम हो जाता है? भाई क्वेश्चन की लैंग्वेज कितनी खतरनाक लिखी हुई है यार। द फॉलोइंग मतलब ब्लैंक है ऑफ द गैल्वेनोमीटर, है ना, is reduced by use of shunt. मतलब क्वेश्चन अगर सीधा लिखता by use of shunt following is reduced तो समझ में आता है ना। हिंदी में भी देख लो, हिंदी में शंट के उपयोग से धारा मापी, है ना, की लिख दिया है। की लिखने से बड़े बच्चे कंफ्यूज हो गए होंगे। क्या कम हो जाता भाई शंट के उपयोग से? जब आप शंट का उपयोग करते हो तो गैल्वेनोमीटर में जब आप शंट का उपयोग करते हो तो ये शंट जो होता है पैरेलल में लगता है, ओके। तो शंट के उपयोग से जो धारा मापी का प्रतिरोध होगा यहाँ पे, ओके, की नहीं होना चाहिए। वैसे ग्रामेटिकली थोड़ी सी एरर लग रही है, बट इंग्लिश में मेरे को कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं कर रही है। इंग्लिश में आप लिखो तो resistance, okay, so the resistance of the galvanometer is reduced by the use of shunt, no problem. Resistance जो होता है कम हो जाता है। Yes, next question, the ohmic resistance of an ideal inductance. आपसे पूछ रहा है कि ohmic resistance of an ideal inductance, आपके पास कोई आइडियल इंडक्टेंस है उसका ओमिक रेजिस्टेंस कितना होगा? ओके ओके ओके, तो भाई ओमिक रेजिस्टेंस मतलब आर की वैल्यू पूछी जा रही है, वो ज़ीरो होगी, क्योंकि जब कोई आप आइडियली कॉइल बनाते हो, ये जैसे आपके पास में कॉइल है, चलो इधर देखो भाई, है ना, जैसे आपके पास में कोई कॉइल है, ये कॉइल बनी हुई है, तो इस कॉइल के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक इसका खुद का रिएक्टेंस और एक खुद का रेजिस्टेंस। तो मतलब कुल यदि मैं बात करूं इसके इम्पीडेंस की तो Z इक्वल टू होता है R plus J X L, okay. तो आप क्या चाहते हो कि अगर ये प्योरली इंडक्टिव कॉइल है तो उसका रेजिस्टेंस कितना होगा, जीरो होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, the ohmic resistance of an ideal inductance is zero. Okay, so आदर्श प्रेरकत्व का ओमिक प्रतिरोध कितना होता है, जीरो होता है। तो ये सारे आंसर्स हो गए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है हम्म, हमारे पास सत्य असत्य से रिलेटेड है। आइए देखते हैं सत्य असत्य क्या कह रहा है। ओके, एक पूर्ण चक्र में किसी प्रेरक को आपूर्त माध्य शक्ति शून्य होती। भाई बिल्कुल सही बात है। एक मतलब आपके पास प्योर कंडक्ट कॉइल रखी हुई है और वन साइकिल के लिए आपको इसकी टोटल पावर निकालनी है, तो बिल्कुल सही बात है, जीरो आ जाएगी इसकी पावर, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब ये सत्य है, है ना। तो मेरे को यहाँ पे लिखना पड़ेगा सत्य। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, ये वाला भी हो गया। माइक्रोवेव ओवन का कार्य रेडियो तरंगों पर आधारित है। देखो भाई माइक्रोवेव ओवन जो होता है वो माइक्रोवेव्स पर काम करता है, ना कि रेडियो वेव पर। तो ये जो हो गया असत्य हो गया, this is wrong. Radio wave पर काम नहीं करता माइक्रोवेव ओवन। अगर रेडियो वेव पर काम कर रहा होता तो इसका इस्तेमाल हम लोग फोन करने या संचार उपग्रह के रूप में करते। ओके, नेक्स्ट है अवरक्त किरणों की खोज रिटर ने की थी। रट्टा क्वेश्चन है भाई साहब, जो रट के गया होगा उसको बन गया होगा, और जो नहीं रट के गया वो तो जयराम जी हो गया भाई इस क्वेश्चन में। मतलब यार ऐसा क्वेश्चन तो मैं तो सपोर्ट नहीं करता हूँ, ऐसा क्वेश्चन आपको आना नहीं चाहिए, क्योंकि ये तो रटने वाली बात है कि रिटर ने करी है। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। तो देखिए आपको याद होना चाहिए कि अवरक्त तरंगों की कोण किसने, खोज किसने की थी? हार्शल ने। तो ये हार्शल ने की थी, इसलिए ये आंसर भी गलत हो जाता, मतलब ये फॉल्स दिया गया है, रिटर ने नहीं की थी। नैज अर्धचालक, भाई नैज को क्या बोलते हैं? इंट्रेंसिक। ओके, नैज मतलब कि अब इंग्लिश देखिए यहाँ पर आपके पास लिखा है नैज अर्धचालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या होलों के बराबर होती है। यहाँ पर समझ में आ रहा है इन एन इंट्रेंसिक, नैज मतलब होता है आंतरिक, बाह्य मतलब बाहरी होते हैं। तो intrinsic semiconductor the number of free electron is equal to number of holes, मतलब मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या होलों की संख्या के बराबर होती है। बिल्कुल सही बात है, ये सत्य है, क्योंकि number of electrons equals to number of holes हुआ करते हैं। वोल्ट मीटर विभव मापी से अधिक श्रेष्ठ है, बिल्कुल झूठ बात है, बिल्कुल गलत बात है। Volt meter is not superior than potentiometer, rather potentiometer ज़्यादा सुपीरियर होता है, वोल्ट मीटर नहीं होता है। तो डी ब्रॉगली की तरंगें विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं, बिल्कुल नहीं। डी ब्रॉगली तरंगें जो होती हैं विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं होती हैं, उनको हम द्रव्य तरंगें बोलते हैं। जो डी ब्रॉगली तरंगें होते हैं उन्हीं का नाम होता है द्रव्य तरंगें। ओके, जिनका जो फॉर्मूला होता है lambda equal to H upon M V आता है। अब इनका द्रव्यमान होता है इसलिए इनको हम द्रव्य तरंगे बोलते हैं, है ना, मतलब कण का द्रव्यमान, है ना। चलिए, परमाणु एक धनात्मक कण है, बिल्कुल गलत, परमाणु एक उदासीन कण है, तो ये भी गलत हो गया। तो मैंने पूरे बता दिए आपको कौन सा सही है कौन सा गलत है, आप लोग बच्चों मिलान कर लीजिए। ओके, यस, ये रॉन्ग था। Atom is an neutral particle, भाई निगेटिव पार्टिकल नहीं है एटम, ना पॉजिटिव पार्टिकल है। ये कैसा पार्टिकल है? ये ये एक न्यूट्रल पार्टिकल है। चलिए अब आ जाते हैं, हाँ अगला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न चार, प्रत्येक कथन पर एक वाक्य में उत्तर देना है, मतलब आपको वन वर्ड में आंसर देना है। अनुगमन वेग पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए फॉर्मूला क्या होता है, V D equal to E capital E tau upon M, ठीक है ना। V D equals to E E tau upon M, एक बार देख लेने दीजिए सही लिखा कि गलत हुआ है। M upon E E tau, I equals to N E A V D, yes. तो अगर जब अब देखिए अगर जो है आप अनुगमन वेग बढ़ाएंगे, एक एक मिनट कुछ गड़बड़ी हो रही है यहाँ पे, V D equals to E E tau upon M, अगर आप ओके हाँ बस एक मिस्टेक माइनस की हो रही है यहाँ पे, माइनस लगा दिया हमने। देखिए तो क्या लॉजिक यहाँ से बैठ रहा है, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे, अगर आप तापमान बढ़ाते हैं तो जो रिलैक्सेशन टाइम यानी कि श्रांति काल होता है वो क्या होता जाता है, कम होता जाता है। ओके, तो यदि आप यहाँ से टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो ये चीज़ जो होती जाती है कम होती जाती है और उसके रिस्पॉन्ड में जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती जाती है वो भी क्या होती जाती है, कम होती जाती है, ठीक है ना। तो अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाने से टाइम ऑफ रिलैक्सेशन कम होता है और टाइम ऑफ रिलैक्सेशन कम होने से जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती जाती है बढ़ती जाती है। तो अनुगमन वेग पर ताप का क्या प्रभाव पड़ता है? अनुगमन वेग जो होता है ताप बढ़ाने से घटता है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ताप बढ़ाने से घटता है, बिल्कुल सही। अनुगमन वेग जो होगा वो तापमान बढ़ाने से क्या होगा, घटेगा। It means in English what is the effect of temperature on drift velocity? By increasing the temperature, by increasing the temperature drift velocity will be reduced. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, विकिरण की ऊर्जा और आवृत्ति में संबंध बताइए। विकिरण की ऊर्जा बहुत ही simple question, E equal to H nu. विकिरण की ऊर्जा और आवृत्ति में संबंध यही बताता है। दहली आवृत्ति क्या होती है? वह न्यूनतम आवृत्ति जिस आवृत्ति से कम में प्रकाश विद्युत प्रभाव संभव ना हो या प्रकाश विद्युत इलेक्ट्रॉन का, अ, उत्सर्जन संभव ना हो, that is called दहली आवृत्ति। The minimum frequency, okay, below which, below which है ना, the, the, the photo electron not released, that is called threshold frequency. Yes, what is विवर्तन? प्रकाश का वि-, प्रकाश का विवर्तन क्या है? ओके, तो मतलब नुकीले अवरोधों से टकरा करके प्रकाश का अपने प्रतिबंधित क्षेत्र में चले जाना ही क्या कहलाता है? प्रकाश का विवर्तन कहलाता है। ऐसा कुछ करके मैंने बताया था कि जहां पर प्रकाश का अवरुद्ध क्षेत्र है वहां पर प्रकाश अतिक्रमण कर जाए, ओके, तो उसको हम क्या बोलते हैं? हाँ, विवर्तन बोलते हैं। Okay, so the entry of the light you can say, okay, the encroachment of light on the, uh, restricted area is called diffraction. Lens की क्षमता का मात्रक क्या है? सो सिंपल, डायोप्टर है लेंस की क्षमता का मात्रक। ओके, लेंस की क्षमता डायोप्टर में नापी जाती है। चुंबक के चुंबकीय आघूर्ण की दिशा कहाँ क्या होती है? साउथ टू नॉर्थ होती है। चुंबकीय जो आघूर्ण होता है वो साउथ टू नॉर्थ चला करता है। धारामापी को वोल्ट मीटर में कैसे प्रतिवर-, परिवर्तित करते हैं? How can galvanometer is change to a volt meter? So simple, आपको गैल्वेनोमीटर के साथ सीरीज में एक हाई रेजिस्टेंस लगाना है, सीरीज में एक हाई रेजिस्टेंस लगाना है। तो ये भी बढ़िया क्वेश्चन आए थे अभी। स्पेशली मैं बताऊं आपको कि यहाँ पर जो डिफिकल्ट बच्चों को लगा होगा वो कौन सा क्वेश्चन लगा होगा। एक तो ये लगा होगा अनुगमन वेग पर ताप का प्रभाव, मतलब बच्चा अगर पढ़ के आया है डीपली तो वो तो कर लेगा, अदरवाइज, अ, बाकी कोई क्वेश्चन में दिक्कत नहीं है, बाकी तो सारे क्वेश्चन ईजी हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। चलिए, so guys this is part one, ये हमारा यहाँ पे पार्ट वन होता है। अब इसके बाद हम पार्ट टू लेकर के आएंगे आपके लिए और फुल सोल्यूशन, अ, आपके लिए बना दिए हैं। अपने दोस्तों को शेयर करिए और लेक्चर समझ में आया है तो लाइक करिए और प्लीज़ बताइए कोई प्रॉब्लम हो रही तो कमेंट बॉक्स में आप टाइप करिए कि क्या मुझे चेंजेस करने चाहिए। Thank you so much for being with Lokesh sir. जय हिंद, जय भारत।